नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Yes Bank Ltd के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Yes Bank Ltd में आज एक बहुत बड़ी न्यूज़ अपडेट होकर आई है और ये न्यूज़ जानना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। यदि आप लोगों ने Yes Bank Ltd में अपने पैसे को निवेश किया है या निवेश करने की सोच रहे हैं तो बने रहिए Jk EduTech के साथ और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Yes Bank Ltd में 18000 करोड़ का जो लोन है वो किस प्रकार से कंपनियों से जो है रिकवर होता हुआ दिखेगा। तो बने रहिए Jk EduTech के साथ और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। देखिए, मार्केट में करेक्शन का दौर जारी है। मार्केट लगातार तीन दिनों से गिरता ही जा रहा है। धीरे धीरे मार्केट गिरना चालू हो गया है और इस बीच ग्लोबल मार्केट के भी संकेत जो है कुछ खासा अच्छे नहीं रहे हैं। इन अमेरिकन मार्केट का देखें तो डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज, जिसे हम डीजीआई बोलते हैं, डाउ जोन्स जो है देखकर इंडियन ट्रेडर जो है अपना ट्रेड लेते हैं। तो यहाँ पर कल की डेट में डाउ जोन्स में 533 अंकों की गिरावट देखने को मिली है। तकरीबन 1.58% की निगेटिविटी के साथ जो है डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज जो है क्लोज होता हुआ दिखा, क्योंकि अमेरिका का ये मेजर इंडेक्स है। उसके अलावा आप देखें तो सिंगापुर फाइव हंड्रेड, इसमें भी तकरीबन 1.31% की गिरावट आपको देखने को मिली है। और अमेरिका का एक और इंडेक्स है, IT का इंडेक्स है, जिसे हम बोलते हैं नैस्डैक, तो नैस्डैक में भी तकरीबन 0.92% की गिरावट आपको देखने को मिली है कल की डेट में। हालांकि आज शनिवार है, कल आ, ये कल की न्यूज़ है और कल संडे को मार्केट बंद रहेगा। इसके अलावा आप रसेल को देखें, रसेल टू थाउजेंड इंडेक्स में, तो उसमें भयंकर गिरावट आपको देखने को मिली है। तकरीबन 2.17% की गिरावट जो है रसेल 2000 के इंडेक्स में देखने को मिली है। लेकिन इस गिरावट भरे दौर में और ग्लोबल मार्केट के गर्म होने से, मतलब गिरने से जो है एक बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है DHFL वालों के लिए, क्योंकि DHFL में जिनका पैसा निवेश था वो जीरो हो चुका है और DHFL को एनएसई और बीएसई ने यहाँ पर सस्पेंड कर दिया है और DHFL में 18 जून के बाद जो है ट्रेडिंग बंद हो गई है। तो इसमें DHFL investor to move supreme court again plan to delist share, यानी DHFL के जो इन्वेस्टर हैं प्लान कर रहे हैं कि शेयर को जो है दोबारा से लिस्ट किया जाए, क्योंकि डी, डीलिस्टिंग से क्या हुआ, डीलिस्टिंग से क्या हुआ है कि नुकसान हुआ है। और आप लोगों ने भी नीचे कमेंट करके बताया है, मुझे बहुत दुख है कि ऐसा हो रहा है इंडियन मार्केट में। लेकिन आपको बता दें कि आपका पैसा जो है, जो आपने दीवान हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड में लगाया था, दीवान housing housing finance corporation limited में लगाया था, वो फिर से जो है लिस्ट हो सकता है, ऐसी न्यूज़ आ रही है। और ये एनएसई और बीएसई ने इसे सस्पेंड इसलिए कर दिया था क्योंकि नेशनल लॉ ट्रिब्यूनल एनसीएलटी के अंदर अंतर्गत जो है ये मामला चल रहा है और सेबी ने इसमें कुछ इनवैलिड ट्रांजैक्शन कैश किए हैं और ये सारी चीज़ें जो हैं DHFL को लेकर है, क्योंकि DHFL का संबंध Yes Bank Limited से पुराना है, आप सभी को पता है। आप लोग बोलेंगे कि सर आप तो बोल रहे थे कि 18,000 करोड़ की रिकवरी होनी है, लेकिन इस वीडियो में टॉपिक से क्यों हट रहे हैं? देखिए, मैं टॉपिक से हट नहीं रहा हूँ, मैं आपको चीज़ें समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि यदि आपका पैसा DHFL में है तो वो हो सकता है कि दोबारा से लिस्ट हो, क्योंकि पीरामल पीरामल ग्रुप के एक्वायर एक्विजिशन से, क्योंकि पीरामल ग्रुप ने जो है DHFL को ख़रीद लिया है और पूरी तरह से एक्वायर नहीं हुआ है, तो NCLT यानी नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल के अंतर्गत जो है डी पीरामल ग्रुप जो है DHFL को एक्वायर करेगा। तो इसके इससे जो है DHFL के शेयर को जो है डिलिस्ट किया गया है। लेकिन इससे जो है इन्वेस्टर जिन्होंने Yes Bank Limited में अपने पैसे को निवेश किए हैं वो ज़्यादा घबराए हुए हैं, क्योंकि जिस दिन NSE और BSE ने ये ऑफिशियली अनाउंसमेंट किया था कि DHFL के शेयर अब इंडियन शेयर मार्केट में हमारे स्टॉक एक्सचेंज पर ट्रेड नहीं होंगे, तो DHFL के निवेशक तो मायूस थे ही थे ही, खासकर Yes Bank Limited के लोग ये सोचने पे मजबूर हो गए कि DHFL का कर्जा तकरीबन चार हज़ार तीन सौ पचासी करोड़ का है, तो क्या DHFL भाग जाएगा और Yes Bank Limited उससे कर्जा नहीं ले पाएगा, तो अब हमारा क्या होगा, हमारा पैसा तो वैसे ही डूब रहा है और डूब जाएगा। लेकिन मैं बताऊं दोस्तों कि ऐसा कुछ नहीं होगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको दो चीज़ें बताऊंगा, सॉरी तीन चीज़ें बताऊंगा। पहली चीज़ की जो Yes Bank Limited के जो टॉप डिफ़ॉल्टर हैं, आप देखें तो इसमें अनिल अंबानी, एस्सल और DHFL और Jet Airways, ये तीन मेजर ऐसे मतलब घोटालेबाज हैं जिन्होंने Yes Bank Limited से पैसा लिया है और पैसों की जो रकम है दोस्तों वो तकरीबन चौंतीस हज़ार करोड़ रुपए के करीब में है। तो इसमें सबसे जो मुख्य बकायेदार हैं उन पर, उसमें पहली श्रेणी में अनिल अंबानी, उसके बाद DHFL, Dewan housing finance limited और एस्सल ग्रुप, ये तीनों जो है Yes Bank Limited से तकरीबन चौंतीस हज़ार करोड़ रुपए इन निकाला गया है और अब जो है अपने आप को बैंक दिवालिया घोषित करने की कोशिश कर रहे हैं। जिसमें आप ध्यान दें तो Yes Bank Limited में 12,800 करोड़ का कर्जा सिर्फ अनिल अंबानी का है। अनिल अंबानी ने 12,800 करोड़ रुपए Yes Bank Limited से लोन लिए हैं, जो अब देने से इनकार कर रहे हैं। इसके अलावा DHFL भी हैं और अन्य लोग हैं, सारी चीज़ों को जानेंगे। DHFL का कर्जा है 12,800 यानी Yes Bank Limited से, सॉरी अनिल धीरू भाई अंबानी ग्रुप यानी अनिल धीरू भाई अंबानी यानी ADAG ग्रुप का जो कर्जा है वो है 12,800 करोड़, एस्सेल का है 8,400 करोड़, DHFL का है 4,375 करोड़। और इसी क्रम में आप देखें तो Jet Airways, नरेश गोयल की कंपनी Jet Airways का भी कर्जा जो है 1100 करोड़ के करीब में है। तो ये जो रिलायंस है, अनिल अंबानी की कंपनी, DHFL और Jet Airways, इन तीनों से जो है मिलाकर जो रकम निकाली जाएगी वो 18,000 करोड़ के ऊपर है। तो ये उम्मीद की जाती है कि Yes Bank Limited जो है इन लोगों से कर्जा वसूलने में सक्षम होगा। इसके अलावा CG पावर का कर्जा है पाँच सौ रुपये, कॉर्कर एंड कॉक्स एंड किंग का तकरीबन जो है 1500 करोड़ के करीब में है।
कल की डेट में जो न्यूज़ आई थी वो न्यूज़ आप लोगों ने देखा ही होगा, इस पर मैंने वीडियो भी बनाया था दो दिन पहले कि आ, Yes Bank Limited और Axis Bank लिमिटेड को एक ग्रीन सिग्नल मिलता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि Reliannce Capital के एसेट को सेल किया जाएगा। क्योंकि Axis Bank का भी कर्जा है, Yes Bank Limited का भी कर्जा है, तो Yes Bank Limited और यस Axis Bank लिमिटेड ये दोनों बैंक मिलकर जो है Reliannce Capital के एसेट यानी संपत्ति को बेचेंगे और वहाँ से जो है अपना पैसा रिकवर करने की कोशिश करेंगे। तो आप ध्यान दें तो Axis Bank से ज़्यादा कर्जा जो है Yes Bank Limited का है। तो Yes Bank Limited का Reliannce Capital के ऊपर यानी रिलायंस ग्रुप के ऊपर, जिसे हम अनिल अंबानी की कंपनी रिलायंस ग्रुप के ऊपर जो है तकरीबन 12,800 करोड़ रुपए का कर्जा है। तो सेबी के गाइडलाइंस के अनुसार और RBI यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के तत्वाधान में जो प्रक्रिया चल रही है, तो ये साफ यहाँ पर क्लियर कट यहाँ पर रास्ता एक समझ में आ रहा है कि यहाँ पर बैंक जो है इसके एसेट को सेल करके कर्जा वसूलेगा। आपको बता दें कि एक महीना पहले रिलायंस का जो हेडक्वार्टर है, अनिल अंबानी का जो हेडक्वार्टर है सेंटा क्रूज Mumbai में, उसके हेडक्वार्टर को Yes Bank Limited ने एक्वायर कर लिया है, क्योंकि वहाँ पर 12,800 करोड़ का जो कर्जा है, तो बैंक किसी भी चीज़ से जो है पीछे नहीं हटने वाला है। थोड़ी थोड़ी रिकवरी हो रही है, लेकिन Yes Bank Limited रिकवरी के मामले में इसकी जो रफ्तार है काफ़ी तेज़ है। वहीं पर जो तीसरी न्यूज़ है, ये तो पहली DHFL की, दूसरी जो है Reliannce Capital के एसेट को सेल किया जाएगा, और तीसरी न्यूज़ है कि नरेश गोयल जो जेट एयरलाइन, जो Jet Airways के जो है संस्थापक हैं, उन्होंने जो है the national company law tribunal के अंतर्गत जो इनके डिपॉजिट्स हैं वहां पर रोक लगा दिया गया है। यानी इनका केस अभी इंसॉल्वेंसी प्रोसेस में एनसीएलटी के पास जो है पड़ा हुआ है। तो the national company law tribunal के अंतर्गत यदि कोई जजमेंट आता है तो इससे यदि सबसे ज़्यादा किसी का फ़ायदा होगा तो वो होगा Yes Bank Limited का, क्योंकि एनसीएलटी के पास एयरलाइन, ये जो एयरलाइन वाली कंपनी है इसका दो सालों से जो है मामला चल रहा है। तो उम्मीद की जाती है कि इस जून के आखिरी सेशन तक जो है ये मैटर जो है पूरी तरह से क्लियर कट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखें तो तीनों से जो है तकरीबन 12,800 करोड़ अनिल अंबानी, उसके बाद 4,375 करोड़ DHFL से और 1,100 करोड़ जो है जेट एयरलाइन से। तो ये तीनों मिलाकर देखें तो 18,000 करोड़ के ऊपर का कर्जा है। हालांकि कल की डेट में शुक्रवार के ट्रेडिंग सेशन में Yes Bank Limited जो है पॉजिटिव के साथ क्लोज हुआ। बात करें कल के कारोबार की तो National Stock Exchange पर कल की डेट में दस करोड़ तिरपन लाख इक्यावन हज़ार आठ सौ एक की क्वांटिटी में शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिनमें से चार करोड़ तिरपन लाख तिरासी हज़ार तीन सौ सत्रह की क्वांटिटी में शेयर की डिलीवरी उठाई गई है। तकरीबन तैंतालीस दशमलव जीरो आठ परसेंट के करीब में Yes Bank Limited में कल डिलीवरी उठाई गई। तो यहाँ पर इस गिरावट भरे माहौल में आपको क्या करना चाहिए?
आपने जिस भी पोजीशन पर, जिस भी स्ट्राइक प्राइस पर, जिस भी रेट पर आप लोगों ने YES Bank Ltd में अपनी होल्डिंग बनाई है तो आप होल्डिंग बनाकर चलिए, क्योंकि यदि आप लोग सेल करेंगे तो जो बड़ा प्रॉफिट है वो आपके हाथों से निकलता हुआ जाएगा और निकल जाएगा। क्योंकि यदि आप लोगों ने यहाँ पर न्यूज़ के ऊपर फोकस किया तो आप जो है पूरी तरह से बर्बाद हो जाएंगे। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए, क्योंकि एक लाइक आपका हमारा उत्साह बढ़ाने के लिए काफ़ी है। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।